हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है एसएस मैथ्स अकेडमी में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं बच्चों arithmetic progression इस चैप्टर के नेक्स्ट न्यूमेरिकल्स। बट आप सभी को जिस टॉपिक के बारे में जानकारी होनी चाहिए अगला टॉपिक समझने के लिए, उसके बारे में एक स्मॉल डिस्कशन करेंगे। कंसिडर कीजिए हम लोगों ने एक सीक्वेंस ले लिया, उस सीक्वेंस का फर्स्ट टर्म है थ्री बाई टू, then है वन बाई टू, then है minus one by two, minus three by two और एंड सो ऑन। और अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि ये गिवन सीक्वेंस एपी है या नहीं, तो आप कैसे जानेंगे? क्योंकि ध्यान दीजिएगा आने वाला टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो इसी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप एक बार किसी सीक्वेंस को वो एपी है या नहीं ये जान पाए तो फर्दर कैलकुलेशन करने में हमें आसानी होती है। यहां पर सबसे पहला काम आप करेंगे टर्म्स को नेमिंग। तो यह है बच्चों let T one is equals to three by two, T two is equals to one by two, T three is equals to minus one by two, then T four is equals to minus three by two. और ये टर्म एंड सो ऑन चलेगी क्योंकि इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है हमारे पास इस गिवन सीक्वेंस में। सबसे पहला इन सभी का कॉमन डिफरेंस आना चाहिए, इक्वल। कॉमन डिफरेंस का मतलब सभी तरफ वो एक ही रहेगा, चेंजेस नहीं होंगे। और हम लोगों ने कॉमन डिफरेंस के लिए ऑलरेडी फॉर्मूला डिस्कस कर रखा है, वो है बच्चों next term minus previous term. तो नेक्स्ट टर्म क्या है हमारी वन बाई टू, प्रीवियस टर्म क्या है बच्चों माइनस थ्री बाई टू। तो यहां पर one by two minus three by two क्या आ जाएगा, देखिए one minus three by two आएगा क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, और वन माइनस क्या है बच्चों थ्री, तो यहां माइनस टू आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा टू, तो फाइनली हमारे पास यहां पर आएगा माइनस वन। तो जो ये डी आया है हमारा फर्स्ट, अब ये सभी आने वाले तीन या चार या पांच next term minus previous term का क्या होना चाहिए, कॉमन वैल्यू होना चाहिए। तो देखिए नेक्स्ट टर्म हम लेंगे T three minus T two. अब टी थ्री क्या है, टी थ्री की वैल्यू देखिए क्या है minus one by two, T two क्या है वन बाई टू। तो यहां क्या लिखेंगे आप minus one by two minus one by two, तो ये अगेन माइनस वन आ गया, तो एक बार फिर से वो सेम आ चुका है। देन हम T four minus T three करेंगे बच्चों, तो यहां आ जाएगा minus three by two minus of minus one by two. ये अंडरस्टैंड कीजिएगा, negative three by two as it is रहेगा, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा और यहां आएगा बच्चों वन बाई टू, तो minus three plus one minus two divided by two, यहां आ जाएगा माइनस वन। तो आप देख रहे हैं D first term T two minus T one करने पर भी माइनस वन आया, T three minus T two करने पर भी माइनस वन आया, और T four minus T three करने पर भी क्या आया है बच्चों माइनस वन। तो ये कॉमन डिफरेंस सभी तरफ चल रहा है, तो बड़े आसानी से हम यहां कह पाएंगे here the common difference, the common difference small d is equals to minus one, which is constant, which is what बेटा, कांस्टेंट। और आगे बढ़ते हो तो यहाँ लिख पाएँगे therefore given sequence is, given sequence is an क्या आएगा बच्चों, A.P। अब सोचिए कि ये एक जो गिवन सीक्वेंस था हमारे पास वो A.P डिक्लेयर हो चुका है, और जैसे ही वो A.P डिक्लेयर हो गया और सवाल आया हो कि now you have to find the next terms, next two terms, तो अगर ये T4 है बच्चों तो इसके आगे दो टर्म्स कौन सी आएंगे, T5 और T6। और अब देखिए T5 T6 आप कैसे इवेल्युएट करोगे यहाँ, तो यहाँ हम लोग T5 के लिए फॉर्मूला लिखेंगे और बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला होता है, इसे अंडरस्टैंड कीजिएगा। जैसे कि ये सभी टर्म्स D के अगेंस्ट है, तो अगर आप T4 इवेल्युएट करना चाहते हो तो ये माइनस टी थ्री इधर ले आएंगे तो T3 प्लस क्या हो जाएगा, D, जस्ट लाइक दैट। यानी हम जब कभी भी नेक्स्ट टर्म को डिटरमाइन करना चाहते हैं तो प्रीवियस टर्म में स्मॉल डी को जोड़ देते हैं। तो T5 वो टर्म है जो हमें इवेल्युएट करनी है, यहां हमें T4 से वो इवेल्युएट करनी पड़ेगी और उसमें हम डी जोड़ देंगे। तो T4 क्या है बच्चों हमारा, वो है माइनस थ्री बाई टू, और डी क्या आया है हमारा, वो है बच्चों माइनस वन। तो यहां minus three by two minus one आ जाएगा, तो वैल्यू आ रही है माइनस फाइव बाई टू। अब बात करेंगे T6 की, तो T6 का प्रीवियस टर्म में कब कौन है बच्चों, T5, साथ में क्या जोड़ोगे, डी, तो यहां आ जाएगा minus five by two plus one, sorry plus of minus one, तो minus five by two minus one, और यहां आ जाएगा बच्चों माइनस सेवन बाई टू। और ध्यान रखिएगा ये वैल्यू कैसे आई, अगर इस बात को लेकर आपके मन में सवाल हो तो बड़ा सिंपल सा है, यहां क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए, आपको वैल्यू मिल जाएगी। तो ये कंसेप्ट अब आने वाले न्यूमेरिकल्स पर यूज करेंगे, बट एक डिफरेंट तरीके से। हम यही घूमते रहेंगे नेक्स्ट टर्म, प्रीवियस टर्म और कॉमन डिफरेंस के आसपास। बस एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, सीक्वेंस में ये जो फर्स्ट टर्म होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर ये हमें पता ना हो तो आप T2 कैसे इवेल्युएट करोगे। कंसिडर कर लीजिए कोई ऐसा न्यूमेरिकल आ जाता है जहां पर आपको कॉमन डिफरेंस गिवन दे दिया है बट बात ही नहीं की है फर्स्ट टर्म के बारे में, तो उस समय हम दुविधा में रहेंगे कि कॉमन डिफरेंस जोड़े तो किसके साथ जोड़े। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा कि कहीं पर अगर सीक्वेंस हमें बनाने के लिए बोला हो या किसी सीक्वेंस के पहले चार टर्म या पहले दो टर्म हमें निकालने के लिए कहे गए हैं, उस समय फर्स्ट टर्म और ये जो कॉमन डिफरेंस जो कि स्मॉल डी से डिनोट होता है ये हमें पता होना जरूरी है। तो चलिए ऐसे ही न्यूमेरिकल्स के बारे में यहां डिस्कशन करेंगे जिससे आपका नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग सॉल्व करना चाहते हैं उसके बारे में नॉलेज बढ़ जाएगा। तो देखिए ये हमारा आज का एग्जाम्पल नंबर वन है। ऊपर तो हम लोगों ने एक स्मॉल रिवीजन की थी ताकि आप लोगों को टॉपिक समझने में आसानी हो। तो देखिए इस फर्स्ट एग्जाम्पल में हमें ए और डी इन दोनों की वैल्यू गिवन है। आप ए किसे लेंगे? ए का मतलब होता है बच्चों फर्स्ट टर्म। ए को हमेशा फर्स्ट टर्म मानते हैं, जैसे आप टी वन कहते हो। तो ये माइनस थ्री दिया हुआ है और जो कॉमन डिफरेंस है वो हमें फोर दिया गया है। अब सोचिए आप लोगों को फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस दे दिया और बोला गया है कि सीक्वेंस की पहली चार टर्म बनाई है या सीक्वेंस की पहली पांच टर्म बनाई है। देखिए अगर चार टर्म बनाना आ गया तो पांचवी और छठी टर्म बनाना उतना आसान नहीं रहेगा, बट सबसे पहले ए और डी के भरोसे हम किस तरह इवैल्यूएट कर सकते हैं नेक्स्ट टर्म्स को या सीक्वेंस को बना सकते हैं, वो बात आप समझिएगा। यहाँ ध्यान दीजिए बच्चों, ए और डी देकर ये क्लियर हो गया कि यहाँ पर एपी आने वाला है क्योंकि कॉमन डिफरेंस 4 है। सबसे पहला काम आप टी वन लोगे, टी वन आपका ए है बच्चों, ध्यान रखिएगा माइनस थ्री। Then आप टी टू लोगे, टी टू निकालने के लिए हम प्रीवियस टर्म में कॉमन डिफरेंस को ऐड करेंगे, तो प्रीवियस टर्म माइनस थ्री है बच्चों और कॉमन डिफरेंस है 4, तो नेक्स्ट वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी बच्चों, minus one, sorry plus one. इससे आगे बढ़ते हो तो टी थ्री निकालेंगे, टी थ्री कैसे आएगा, प्रीवियस टर्म प्लस डी, तो टी टू ये प्रीवियस है टी थ्री का और कॉमन डिफरेंस डी चल रहा है। टी टू की वैल्यू कितनी आई है, 1 प्लस होगा 4, तो वैल्यू आ जाएगी बच्चों 5। इससे आगे बढ़ते हो तो टी फोर की बारी, टी फोर है तो टी थ्री प्लस डी आएगा is equals to T three की वैल्यू कितनी आएगी, वो आएगी बच्चों 5। डी कितना आएगा, डी तो 4 ही है, वो चेंज नहीं होने वाला, तो यहाँ वैल्यू आ जाएगी 9। और अगर आपको पहली 4 टर्म ही निकालने के लिए कहा गया है तो इससे आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली सीरीज को डिक्लेयर कर सकते हो जो एपी में है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे बच्चों, देयरफॉर एपी यानी arithmetic progression is, तो वो आएगा बच्चों first term which is minus three, then आ जाएगा 1, then आएगा बच्चों 5, then आएगा 9, then डैश डैश डैश। तो ये है यहाँ का सीक्वेंस। तो प्रीवियस एग्जाम्पल में जो हम लोगों ने रिवीजन के लिए लिया था वहाँ क्या गिवन था, सीक्वेंस गिवन था, कॉमन डिफरेंस और फर्स्ट टर्म हम इवैल्यूएट कर रहे थे और उसके बाद वो सीक्वेंस एपी में है या नहीं ये भी हम ही ने वहाँ पर रिकॉग्नाइज किया था और उसके बाद टी फाइव और टी सिक्स को भी इवैल्यूएट हमने किया था। बट इस न्यूमेरिकल में ऐसा नहीं था, सीरीज एपी में है दे दिया था, फर्स्ट टर्म पता थी, डी पता था और आगे वाले इवैल्यूएशंस करने के लिए हम लोग हमें कहा गया था। तो अब ऐसे ही न्यूमेरिकल्स आप यहाँ पर अंडरस्टैंड करेंगे क्योंकि हर जगह पर डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज ए और डी की रहेगी, तो आप किसी भी तरह के न्यूमेरिकल को बड़े आराम से परफॉर्म कर सके, इसीलिए हम और 3 न्यूमेरिकल यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं सेकेंड न्यूमेरिकल। नोटिस कीजिएगा यहाँ अब ए की वैल्यू हमें 200 दी हुई है और डी की वैल्यू दी हुई है 7। एक बात हमेशा आप दिमाग में रखें कि ए जो कि हमारा फर्स्ट टर्म है और जो डी जो कि हमारा कॉमन डिफरेंस है, इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है। और अगर आपको क्वेश्चन में बोला जाए कि ये ए और डी आपको गिवन दे रहे हैं और फाइंड कीजिए first, first 4 terms of AP, तो आप बड़े आसानी से इसे इवैल्यूएट कर सकते हो। और पहले 4 ही क्यों, पहले 5, पहले 6, पहले 7, ऐसे कितने भी टर्म बोल दिए जाए, आपको करना सिर्फ इतना ही है जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया इस वीडियो में। हमेशा एक बात हमें वहाँ पर ध्यान रख के चलनी कि कोई छोटा सा कैलकुलेशन मिस्टेक हम ना कर दे। जैसे कि यहाँ की बात करेंगे, देखिए अंडरस्टैंड कीजिएगा, आपको टी वन को ही ए लेना है जैसे हमने डिस्कस किया। जब आप टी टू इवैल्यूएट कर रहे हो तो फॉर्मूला क्या आएगा बच्चों, प्रीवियस प्लस कॉमन डिफरेंस। तो प्रीवियस वैल्यू कौन है, प्रीवियस वैल्यू है बच्चों 200, और यानी टी वन की वैल्यू टू हंड्रेड है और डी है सेवन, तो यहाँ आ जाएगा बच्चों टू जीरो सेवन। आगे बढ़ते हो तो बारी है टी थ्री की, टी थ्री आएगा टी टू प्लस डी। अब टी टू, टी टू कितना आया है तो वो आया है टू जीरो सेवन प्लस आ जाएगा सेवन, तो वो हो जाएगा बच्चों टू फोर्टीन। तो आप देख रहे हो सिंपली कॉमन डिफरेंस आई, आई हुई नई वैल्यू में हम ऐड करते हुए जा रहे हैं। आप इसे ओरली भी बना सकते हो, बट जब एग्जाम में हमें प्रॉपर वे में प्रेजेंटेशन देना है उस समय ऐसे ही लिखना पड़ेगा, अदरवाइज कोई चॉइस नहीं है हमारे पास। देन आएगा टी फोर बच्चों, टी फोर के लिए क्या करोगे, टी थ्री प्लस डी लिखा जाएगा। अब यहाँ है टू फोर्टीन प्लस सेवन, तो ये हो जाएगा बच्चों टू ट्वेंटी वन। तो यहाँ फर्स्ट फोर टर्म हम लोगों ने इवेल्युएट कर ली है, बट कंसिडर कीजिए क्वेश्चन में फर्स्ट फोर टर्म्स नहीं, फर्स्ट फाइव टर्म्स के बारे में डिस्कशन आया, तो आप क्या करोगे, प्रीवियस प्लस डी यानी टी फोर प्लस डी कर दोगे, तो यहाँ आ जाएगा two twenty one plus seven, value आ जाएगी टू ट्वेंटी एट। यानी हमारे लिए उतना डिफिकल्ट नहीं होता है किसी भी तरह फर्स्ट फोर टर्म्स या फर्स्ट फाइव टर्म्स को इवेल्युएट करना। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे बच्चों, एपी is, कैसे लिखते हैं उसको, T one comma T two comma T three comma T four comma T five and so on. इस जगह आप डायरेक्टली वैल्यूज भी लिख सकते हैं, बट मैं आपको एक जनरल आइडिया दे रहे हैं। तो यहाँ आप लोगों को क्या हो जाएगा, समझ में भी आ जाएगा और किसी भी तरह के न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में आपको परेशानी नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए पहली वैल्यू आएगी two zero two hundred, then two zero seven, two fourteen, two twenty one और two twenty eight and so on. तो इस तरह आप न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हो जहाँ पर आप ए और डी की वैल्यू एज अ गिवन पाते हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल को, जहाँ हमें फिर से एक बार गिवन होगा ए और डी का वैल्यू। ये हमारा थर्ड न्यूमेरिकल है बच्चों, ए और डी। तो ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, वो है बच्चों माइनस वन, डी की वैल्यू है माइनस वन बाई टू। तो अब इन वैल्यूज के साथ डील करना है। टी वन लेंगे, टी वन का मतलब ए ही होता है जिसकी वैल्यू माइनस वन है। फिर बारी है टी टू की, टी टू का फॉर्मूला आएगा बच्चों T one plus D. T one की वैल्यू माइनस वन है और डी की value minus one by two. तो आप आगे बढ़ के क्या करोगे बच्चों, इसे सॉल्व करोगे, वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री बाई टू। और अगर आपको इन वैल्यूज, फ्रैक्शन वैल्यूज के साथ डील करने में परेशानी हो रही है तो बहुत सिंपल सा काम है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए, वन के नीचे वन मान लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, आपको माइनस थ्री बाई टू मिल जाएगा। देन बारी है टी थ्री की, फॉर्मूला आ जाएगा टी टू प्लस डी। अब टी थ्री की वैल्यू क्या है, टी टू की वैल्यू क्या है, तो वो है बच्चों minus three by two, D की वैल्यू है माइनस वन बाई टू। इसे अगर सॉल्व करते हो तो देखो दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ कॉमन डिनोमिनेटर लेना पड़ेगा, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई मत कीजिएगा, वो सही नहीं रहेगा। न्यूमरेटर में आ जाएगा माइनस थ्री माइनस वन, यहाँ आ जाएगा माइनस फोर, डिवाइड में आ जाएगा टू, वैल्यू आ जाएगी बच्चों माइनस टू। आगे बढ़ते हो तो टी फोर आएगा, टी थ्री प्लस डी कहते हैं हम इसे। अब टी थ्री कितना है तो वो है माइनस टू, डी की वैल्यू, अब डी हमारा माइनस वन बाई टू ही है बच्चों। अगर आप इसे सॉल्व करते हो, देखो टू टू ज़ा फोर, माइनस फोर माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू। तो यहाँ अगर हमें फर्स्ट फोर टर्म्स ही इवैल्यूएट करने के लिए कही गई हो तो यहाँ न्यूमेरिकल हमारा खत्म हो जाएगा और यहाँ डिक्लेरेशन आएगा AP is, first term क्या आएगी बच्चों, T one minus one then comma T two की value, then T three, then T four का वैल्यू, और ऐसे ही एंड सो ऑन। तो अब आप नोटिस कीजिए कि वैल्यू ए और डी की बदलते जा रही है, बट न्यूमेरिकल सॉल्व करने का प्रोसेस कहीं पर भी चेंज नहीं हो रहा और ना ही कभी होगा। हाँ, वेरिएशंस जो भी रहते हैं वैल्यूज के, अगर आप यहां पर कैलकुलेशन मिस्टेक कर दोगे तो डेफिनेटली आपके फाइनल आंसर में आपको गलतियां दिखेगी, बट प्रैक्टिस कीजिएगा तो ये गलतियां बिल्कुल भी नहीं होने वाली। चलिए आगे बढ़ते हैं और फोर्थ न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, जहां पर ए हमें दिया गया है एट और डी हमें दिया गया है फाइव। अब आगे बढ़ोगे तो सबसे पहले टी वन डिक्लेयर करना पड़ेगा, जो कि स्मॉल ए ही होता है, जो एट है हमारा। इससे आगे टी टू इवेल्युएट करना है। टी टू के लिए फॉर्मूला क्या है बच्चों, टी वन प्लस डी। तो ये छोटे छोटे फॉर्मूलाज आप हमेशा लर्न रखें। नेक्स्ट टर्म अगर आपको निकालनी है तो प्रीवियस टर्म प्लस डी, यही फॉर्मूला रहेगा जनरलाइज। फिर आप वो टी टू के लिए बना रहे हो, टी थ्री के लिए बना रहे हो या टी फोर के लिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बच्चों देखिए, ये fourth numerical as a practice आप लोगों को दिया जा रहा है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं, जिससे यह पता चल जाएगा कि आपको टॉपिक क्लियर हुआ है या नहीं। और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। ध्यान रखें कि आप तक हमारे हर वीडियो का अपडेट आना चाहिए, तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन जरूर दबा दें, फिर आप कोई भी अपडेट मिस नहीं करेंगे। बाय बच्चों।